सनातन धर्म सूर्य उभरा क्षात्र वीरो उठो चलो। सनातन धर्म सूर्य उभरा क्षात्र वीरो उठो चलो उठो चलो। कलयुग के इस कलयुग का है अंत निकट आया। संधि काल इन युगों युगों का अब समीप आया।
इस अधिवेशन का मुख्य उद्देश्य हिंदू राष्ट्र के स्थापना हेतु हिंदू संगठन निर्माण करना। इस दृष्टि से योजना तैयार हुई है। आगामी वर्ष में जो हम मुद्दा केंद्रित करने वाले हैं वो सामाजिक दुष्प्रवृत्तियों के खिलाफ एक बड़ा आंदोलन हम लेने वाले हैं। धर्म का एक अंग होता है कि उत्तम समाज व्यवस्था होना, और उत्तम समाज व्यवस्था का लक्षण होता है कि वो भ्रष्टाचार रहित होता है, अन्याय रहित होता है, समाज की अड़चने न्यूनतम होती है, और अड़चने हैं तो वो दूर करने वाला एक प्रशासन या एक राज्य वहाँ पे हो। तो हमें दिखता है कि चाहे डॉक्टर्स हो या हॉस्पिटल्स हो, उसमें बड़े पैमाने में एक सामान्य जनता को कष्ट होता है। अनावश्यक दवाई या इस तरह के जो कुछ गलत काम हो रहे हैं उसके विरुद्ध अभियान छेड़ा जाएगा। प्रशासन वो ना तो जनता का सुनता है और ना तो भ्रष्टाचार किए बिना कोई काम करता है। तो ऐसे भ्रष्ट प्रशासन के विरुद्ध एक बड़ा अभियान छेड़ के सर्वसामान्य जनता के अड़चने दूर हो, काम हो, इस दृष्टि से अभियान लेने वाले हैं। उसी तरह से शिक्षण व्यवस्था है, डोनेशन है, कैपिटेशन फी है, जुडिशरी में जो भ्रष्टाचार हो रहा है इत्यादि जो है, उन सब भ्रष्टाचार या जो कुछ सामान्य जनता को समस्या लगते हैं, ऐसे सभी अन्यायों के विरुद्ध एक बड़ा अभियान आगामी वर्ष में छेड़ा जाएगा। इसी के साथ हर व्यक्ति का अपने देश और अपने समाज के साथ दायित्व होता है। और अभी हम देख रहे हैं कि नेचुरल कैलामिटीज, नैसर्गिक आपत्तियां बड़े प्रमाण में आ रही है। कुछ मानव निर्मित है तो कुछ नैसर्गिक है। तो ऐसे आपत्तियों में शासन प्रशासन को सहायता करने हेतु नागरिकों को प्रशिक्षित करके एक अपना राष्ट्र और समाज के प्रति दायित्व पूर्ण करे, इसके लिए हम प्रयास करने वाले हैं। इस अभियान के अंतर्गत प्रथमोपचार यानी first aid training, fire brigade का संबंधित ट्रेनिंग और मनुष्य को अपनी स्व संरक्षा करे इसके लिए स्व संरक्षण प्रशिक्षण ट्रेनिंग सबको दिया जाएगा।
और ये जो समस्याएं हैं वो सामान्य जनता के सामने लाने के लिए, प्रशासन के सामने लाने के लिए, स्थानिक तथा केंद्रीय राज्यकर्ताओं के सामने लाने के दृष्टि से हर माह के पहले रविवार को एक राष्ट्रीय हिंदू आंदोलन का जो आयोजन गत दो तीन वर्षों से हो रहा है, उसकी संख्यात्मक और गुणात्मक वृद्धि आगामी वर्ष में करने का तय किया है।
हमारे भाग्यनगर में, हैद्राबाद में सबसे बड़ा ही मुद्दा था गौरक्षा का। उस कार्य में हम कई वर्षों से सक्रिय कार्य करते थे, लेकिन आज एक बहुत अच्छा कार्य हुआ कि आज एक भी गाय हैद्राबाद में नहीं करती। इतना अच्छा एक अवेयरनेस का कार्य हुआ। लेकिन जब केंद्र सरकार ने जब कानून पारित किया है, ऐसे कई राज्य है उस कानून का विरोध करती है कि हाँ, हम केंद्र सरकार के कानून को नहीं मानेंगे और हम गाय को काटेंगे। हाल ही में आप सबने देखा है कि केरला में यूथ कांग्रेस के कुछ लोग एक गाय के बछड़े को खुलेआम काट कर हम बीफ फेस्टिवल मनाएंगे, इस तरह से एक विरोध का कार्यक्रम भी उधर हुआ था। उन सभी कांग्रेसियों को मैं ये याद दिलाना चाहूँगा कि एक समय ऐसा भी था जब भारत देश गुलाम था, वो समय पर हमारे महात्मा गांधी जी ने 1921 में एक सम्मेलन लगाया था कांग्रेस का। उस सम्मेलन सबसे बड़ा मुद्दा ही था कि गौ हत्या पर हमें लड़ना है। जो अंग्रेजों द्वारा जो कत्ल खाने खोले गए थे उन सभी कत्ल खानों को बंद करवाना है, ऐसा हमारे महात्मा गांधी जी का एक संकल्प था। और महात्मा गांधी जी जब भारत देश की आज़ादी के लिए जब पदयात्रा करते थे तो कहाँ जहाँ कहीं पर भी कत्ल खाने उनको मिल जाते थे तो वो नेहरू जी को कहते थे कि हे नेहरू, जब भारत देश आज़ाद होगा सबसे पहला हमारा एक ही एक कार्य होगा, इन सारे के सारे कत्ल खानों को हम बंद कराएं और गाय को राष्ट्रीय माता हम घोषित करें। हाल ही में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रमुख मोहन भागवत जी ने भी एक बहुत ही अच्छा संदेश दिया था कि पूरे विश्व से, पूरे विश्व में गौ हत्या के प्रति पाबंदी लगे और गाय को राष्ट्र माता का दर्जा मिले।
The matter of the atrocities on the Hindus in Bangladesh and the illegal Bangladeshi immigration in India, these matters were put up. We had Mr. Ravindra Ghosh, who is a Supreme Court lawyer from the Bangladesh, from the Dhaka Supreme Court. He was here present and he, he, he told of the plight of the Hindus there. The matter that was discussed was that in spite of the third year of the NDA, The present government, during the campaign trail and in the manifesto, had emphasized the problem of the illegal Bangladeshis in the country. In fact, Modi ji in his Cooch Behar rally had explicitly even said that जब हमारी सरकार आएगी तो उनको बोरिया बिस्तरा बंद करके यहाँ से जाना पड़ेगा। Friends, it has been 3 years, and in the last 3 years we haven't even deported 100 people.
This sixth All India Hindu Convention is attended by more than 50 to 60 advocates across the country. Goa government has banned the entry of Sri Ram Sena leader Pramod Muthalik ji, not giving the permission to enter the Goa from the last, I think, 2 years. Every 3 months or 6 months it is extending. It is nothing but a, a bar license, a renewing. We have questioned before the Supreme Court and now it is before the, uh, court and notice has given, and, uh, next month it is for coming for the final argument. Now that problem of the Bangladeshis up to the Kanyakumari it has gone. Our, uh, Hindu Vidhijna Parishad, we have already started our work, and now the RTI and also this, uh, superintendent of police, we have given the complaint. Now they are arresting one by one and they wanted to deport them to the, their country.
अ, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हर आदमी को लिबर्टी देता है, हाँ, for eating, drinking and, uh, what is your stand on that?
इसमें
अधिवेशन का स्टैंड वेरी क्लियर क्या है?
जी, इसमें हमने, अ, मुझे लगता है कि पहले दिन ही प्रस्ताव पूरी तरह से पारित किया था कि पूरे भारत में गोहत्या प्रतिबंधक कानून लागू हो, और इस दृष्टिकोण से इस प्रस्ताव को हमने, अ, सभी के सामने रखा था कि जब हम सभी को एक साथ रहना है और यहाँ पर गाय को यदि हम अपनी केवल माता नहीं देवता मानते हैं, तो ये एक हिंदुओं के भावना से जुड़ा हुआ प्रश्न है। महाराष्ट्र में जो कानून बनाया गया, it is गोवंश हत्या प्रतिबंधक कानून ही है, वो उसमें पूरा काउ प्रोजेनी ही है। तो महाराष्ट्र में तो बी.जे.पी. सरकार ने ही बनाया है।
You want it to be entire
हाँ, डेफिनेटली, क्योंकि, अ, बी.जे.पी. ही तो पार्टी है जिसने कहा था कि दो प-, दो प्रधान, दो निशान, दो विधान नहीं चलेंगे। तो यहाँ दो विधान क्यों हो रहे हैं? महाराष्ट्र के लिए एक कानून और यहाँ के लिए एक कानून। कानून यदि महाराष्ट्र में लागू होता है तो फिर गोवा में भी लागू होना चाहिए, पूरे देश में लागू होना चाहिए। तो इस दृष्टिकोण से हमने इस विषय को रखा है और सरकार के सामने हम निश्चित रूप से इस मांग को भी रखेंगे।
आपने कहा कि, अ, जो मंदिर है उस, उसके पैसे का मिसयूज सरकार कर रही है, थोड़ा इलेबोरेट कर सकते हैं कि क्या है एग्जैक्टली?
मुंबई में सिद्धिविनायक मंदिर जब सरकार ने उसका अधिग्रहण किया लगभग उन्नीस सौ बानवे में, 1992 में, उसके बाद सरकार की कमेटी वहां पर बिठाई गई और ये जो सरकार की कमेटी वहां पर बिठाई गई वहां से लगभग करोड़ों रुपया ये जनहित के नाम पर उठाया गया और ये सारा पैसा जो उठाया गया ये सारा पॉलिटिशियंस लोगों ने अपने बेनिफिट के लिए, अपने मेडिकल अस्पताल, अपने कॉलेजेस, इंजीनियरिंग कॉलेजेस, इनके लिए उपयोग में लाया और वो पैसा आज तक सिद्धिविनायक मंदिर को वापस नहीं मिला। इसमें मुंबई हाई कोर्ट में हमने इसके संदर्भ में पिटीशन में सहभाग किया था, केवल सेमलानी जी का पिटीशन था जिसके ऊपर जस्टिस टिपनिस कमेटी का रिपोर्ट आया। जस्टिस टिपनिस कमेटी ने उसके बारे में, he is a high court justice, उसमें उन्होंने लिखा है। ये सारी बातें देख करके मुझे लगता है कि इन सब राजनेताओं को लोगों के सामने ला करके पूरा उनके साथ मतलब ऐसे बर्ताव होना चाहिए कि आप मंदिर का, भगवान का पैसा भी चुराते हैं। ये एक जस्टिस का ऑफिशियल उसमें लिखा हुआ रिमार्क है। पंढरपुर का हमने आरटीआई में जानकारी ली, मंदिर वो सरकार के पास है, वहां पर हमारे मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री, अभी भी मुख्यमंत्री वहां पूजा के लिए जाएंगे। वहां पर पिछले 8 महीनों से जितना भी कलेक्शन आया है वो उन्होंने बोरियों में बंद करके रखा है। हमने पूछा क्यों, क्यों बोरियों में बंद करके रखा है, तो कहा सरकार ने स्टाफ अभी तक नहीं प्रोवाइड किया है। तो उसमें कितना धन आया, क्या हुआ, वो बोरियों को सील था या नहीं था, उसमें धन था या गोल्ड था, किसी को कुछ पता नहीं है। तो क्या ऐसे कारभार होता है सरकार का? तीसरा, तुलजापुर टेम्पल जो है महाराष्ट्र का, इसमें वहां की टेम्पल कमेटी ने डिसाइड किया कि जो भी फंड आता है उसके लिए हम ऑक्शन करेंगे। तो ऑक्शन 1 या 2 लाख का ऑक्शन होता था और सर्टन 3-4 लोगों के पास ये ऑक्शन वहां पर जाता था। हमने इसके बारे में कंप्लेंट किया। ये कंप्लेंट करने के उपरांत वहां पर जांच कमेटी बिठाई गई। वहां के कलेक्टर ने कहा कि इस महीने का ऑक्शन नहीं होगा, इस बार सरकार ही अधिकृत रूप से जो वहां पर अर्पण पेटी होती है, दान पेटी होती है, वो खोलेगी। उसमें एक महीने में लगभग 1.5 किलो सोना जमा हुआ था। तो उसकी वैल्यू इतनी ज्यादा थी कि मतलब ऑक्शन जो एक डेढ़ लाख रुपए में होता था उससे कई गुना ज्यादा तो सिर्फ गोल्ड था। तो ऑक्शन के नाम पर कैसे लोगों को गुमराह किया जाता है। आपको मैं बता दूं, पंढरपुर मंदिर का वहां की गौशाला से लगभग तेईस, अ, सत्रह गाय उन्होंने कसाईयों को बेची है और उसका वहां पर बाजार में बेचा हुआ रिकॉर्ड मेरे पास उपलब्ध है। उसके ऊपर हमने वहां के सारे ट्रस्टियों के अगेंस्ट पुलिस केस फाइल की है। अब इससे ज्यादा क्या होना चाहिए? जो सरकार के मंत्री है, सरकार के जो अधिकारी है, वो गाय को कसाई को बेच रहे हैं, वो वहां का धन जो आता है उसका कोई रिकॉर्ड नहीं रखते हैं, वो अपने लाभ के लिए उपयोग में लाते हैं। यदि इस तरीके से होगा तो मंदिरों की लूट हो रही है ये सारी, और सरकार वहां पर कर रही है। कर्नाटक में वहां पर मुजराई डिपार्टमेंट लगभग साढ़े तीन लाख मंदिरों की जिम्मेदारी लेता है। मुजराई डिपार्टमेंट का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें लिखा है इस डिपार्टमेंट में सिर्फ हिंदू ही होने चाहिए। आज हमने आरटीआई किया, आज भी 10 मुस्लिम अधिकारी मुजराई डिपार्टमेंट में वहां पर काम कर रहे हैं। मैं आपको 1947 से 2017 तक हज कमेटी के जितने भी अध्यक्ष हुए उन सभी की लिस्ट मेरे पास है, आप मुझे बता दीजिए उसमें एक हिंदू कभी उन्होंने लिया है तो। तो यह प्रश्न बड़ा खड़ा होता है कि आप हज कमेटी के अध्यक्षों को वहां पर मुस्लिम ही रखेंगे, लेकिन हिंदू मंदिर की कमेटी में आपको मुस्लिम भी चाहिए। तो हमारा कहना है फिर जितने हज कमेटी है, जितने सारे वक्फ बोर्ड है, वहां पर भी हिंदुओं को अपॉइंट करना शुरू कर दो। तो यह नहीं हो रहा है और यह सिस्टमेटिक तरीके से ये वहां पर मंदिरों का धन लूटा जा रहा है।
महाराष्ट्र में बी.जे.पी. सरकार है, बी.जे.पी. सरकार द्वारा मंदिरों का धन लूटा जा रहा है, ये आपका मानना है?
देखिए, सरकार कौन सी भी हो, सरकार बी.जे.पी. की हो, सरकार कांग्रेस की हो, जो प्रैक्टिकल फैक्ट्स है, जो आज वहां पर बातें हैं, जैसे हमने पंढरपुर के बारे में जब ये बात कही तो वहां पर जनहित याचिका चल रही है। तुलजापुर के बारे में इसके संदर्भ में महाराष्ट्र का औरंगाबाद खंडपीठ है, वहां पर जनहित याचिका चल रही है। कोल्हापुर का महालक्ष्मी मंदिर है, उसके बारे में खुद महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर देवेंद्र फडणवीस ने सीआईडी इंक्वायरी कमेटी वहां पर शुरू की है और वहां पर सारे घोटालों की सीआईडी जांच शुरू है। तो अब ये सरकार बदली है तो उन्होंने कहीं पर जांच शुरू की है, कहीं पर कुछ प्रयास शुरू किए हैं, लेकिन ये प्रोसेस बहुत धीमा है। पिछले दो वर्षों में क्या जांच हुई उसका कोई रिपोर्ट आज तक सामने नहीं आया है। तो हम हर बार सरकार से ये कहते हैं कि यदि इतना बड़ा घोटाला चल रहा है तो आप मतलब इस दृष्टिकोण से क्यों गंभीरता से नहीं देखते, सीआईडी को क्यों इतना समय लगता है? तो इसका एक टाइम फ्रेम होना चाहिए और उसका घोटाला सबके सामने आना चाहिए।